नमस्कार किसान साथियों, Amazing Kisan के यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। ये मेरा आम्रपाली का पेड़ है और ये एक एकड़ का बाग है। ये जगह है कृपाल सागर, जो राहों के पास में है और जिला नवा शहर में पड़ती है, जो कि पंजाब में है। लेकिन फिर भी हमने इसको लगाया दिसंबर के पहले हफ्ते में या नवंबर का अंतिम सप्ताह था। हमें मना भी किया सबने कि मत लगाइए, पर हमने लगाए। जब हमने ये पौधे लगाए तो 15 दिसंबर के आसपास हमने इस पर यहाँ से पॉलीथीन का कवर लगा दिया और इस खेत में सरसों बो दी गई थी। जो हमने सरसों बोई वो अभी परसों ही सरसों कटी है।
डंडे से बस।
अगर आप देखेंगे तो चारों तरफ थोड़ा सा ये भूसा पड़ा हुआ है इसका यहाँ पर। और कल मैंने इसको खेत की जुताई करवाई और इसको यहीं पर बुआ दिया। जब मैंने यहाँ पूछा कि इसको क्या करते हैं तो ये कहने लगे जी हम तो इकट्ठा करके इसको जला देते हैं। मैंने कहा नहीं, मेरे रहते ये काम नहीं। तो मैंने इसको फैलवाया और उस पर दो बार हैरो चलवाया। आप देखिए खेत की जुताई हो गई है। उसके बाद क्या किया, जब से हमने लगाए थे ये पौधे, इनमें कोई भी काम नहीं किया। एक आधा इसमें स्प्रे किया होगा जो सल्फर वगैरह का था। आज हमने इसमें खाद लगाया है और ये देखिए इसके पास में यहाँ से लगभग आठ इंच के करीब जगह छोड़ी है और फिर एक थाला बनाया है। इस खाद में क्या है ये मैं आपको बताता हूँ। इसमें है आठ किलो वर्मी कंपोस्ट और दो किलो ऑर्गेनिक मैन्योर, जो हमारा बोन मील है, जिसे हम बोन मील कहते हैं। इसमें है सौ ग्राम डीएपी और इसमें है पचास ग्राम पोटास। इसके अलावा और कुछ नहीं है। हमारा ये एक्सपीरियंस है कि इस खाद के साथ में कभी भी जिंक सल्फेट, मैग्नीशियम सल्फेट, कोई सल्फेट नहीं डालना चाहिए। अब हम क्या करेंगे इनमें कि इसको ये बंद कर देंगे। इस बात का ध्यान रखना है कि खाद अच्छी तरह से मिट्टी से ढक जाएगा। इसके बाद में हम इसमें आज रात को ही फ्लड करेंगे। इस समय खाद लगाने के बाद कृपया करके इस बात का ध्यान रखें कि पानी हमेशा रात को दे या शाम को दे, दिन में बिल्कुल भी मत दे।
अब ये देखिए, हमने इसको यहाँ पे लगा दिया और मिट्टी लगा दी। अब रात को हम फ्लड करेंगे। एक और काम मैं बताता हूँ, मैंने इस जो ये तूड़ी है, ये कहा जाता है कि अगर इस तूड़ी में हम पानी देंगे तो जब ये तूड़ी डिकम्पोज होगी तो यहाँ पर फसल कमज़ोर होगी। कमज़ोर इसलिए होगी कि जो ये तूड़ी होती है, इस तूड़ी में कार्बन ज़्यादा होती है और जिस अनुपात में नाइट्रोजन होनी चाहिए वो नाइट्रोजन कम होती है। और जब इसका रेशियो तीस अनुपात एक, यानी कार्बन के तीस हिस्से और नाइट्रोजन का एक हिस्सा, इससे अधिक हो जाती है, इस समय इसकी जो रेशियो होगी वो लगभग हंड्रेड कार्बन होगी और एक नाइट्रोजन होगी। तो जो माइक्रोब्स, जब इसमें पानी आएगा, ये मिट्टी में मिल चुकी, जो माइक्रोब्स काम करेंगे इसे डिकम्पोज करने के लिए, उन्हें नाइट्रोजन की अतिरिक्त आवश्यकता होगी जिसे कि वह ज़मीन से लेंगे। और जब ज़मीन से नाइट्रोजन लेंगे तो अगर वहाँ पर हमने कोई फसल बोई तो वो कमज़ोर होगी। क्योंकि इसे सड़ने के लिए कुछ समय चाहिएगा और चार पाँच महीने बाद जब ये पूरी तरह सड़ जाएगी तो वे जीवाणु भी मर जाएंगे, तो वे नाइट्रोजन और भी अन्य तत्व रिलीज करेंगे और अगली फसल बहुत मजबूत होगी, यानी अच्छी होगी। यह एक एकड़ का खेत है, मैंने लिया है बीस किलो यूरिया और मैं उस यूरिया का इस खेत में छिड़काव करूंगा, तो जिससे मेरी जो नाइट्रोजन की पूर्ति होगी वो माइक्रोब्स को मिलेगी और इसका जो डिकम्पोजिशन होगा वो जल्दी होगा और माइक्रोब्स को ज़मीन से नाइट्रोजन लेने की आवश्यकता नहीं होगी, जिससे कि मेरी अगली फसल जो मैं बो रहा हूँ उसमें कोई भी असर नहीं आएगा। ये तो हुई एक बात। जो दूसरी बात है कि मैं इसमें क्या करूँगा, अभी मैंने इसमें एक अंतर्वर्तीय फसल ले ली है जो कि मैंने सरसों ली है, बहुत अच्छी सरसों हुई है। अब मैं क्या करूँगा, इसमें आज पानी दूंगा और तीन चार दिन बाद इसमें फिर रोटावेटर और टिलर निकलवाऊंगा। उसके बाद मैं इसमें यहाँ पर नाली बनाऊंगा। एक बट जो यहाँ पंजाब में इसको बट बोलते हैं, एक बट यहाँ लगवाऊंगा और एक बट मैं यहाँ लगवाऊंगा। उसके बाद जो ये 20 फीट की दूरी है तो लगभग 16 फीट दो पेड़ों के बीच में मुझे मिलेगी। उस 16 फीट में मैं मूंग बो दूंगा और उस मूंग की फसल लूंगा, उससे मुझे कई फायदे होंगे। पहला फायदा ये होगा कि अगर आप खेत में मूंग बोते हैं तो आपके खेत में नाइट्रोजन का प्रोडक्शन बढ़ता है। दूसरा फायदा ये होता है, जो उसका वेस्ट होगा, जब मैं उसे और सड़ाऊंगा खेत में तो मुझे उसके साथ पोटेशियम और फास्फोरस भी मिलेगा और दूसरे तत्व भी मिलेंगे।
और सबसे जो इम्पोर्टेंट चीज़ है वो मिलेगी मुझे कार्बन। किसान साथियों, जो आपके वेस्ट है जितने भी खेत में होते हैं, उन्हें जलाइए मत, उन्हें खेत से बाहर निकाल मत निकालिए, उनको खेत में सड़ाइए। कैसे सड़ाना है उसके लिए ये ज़रूरी नहीं है कि आप कोई decomposer खरीदें या कुछ भी खरीदें, इसका एक सिद्धांत है, उस सिद्धांत पर बात करें जो मैंने बताया। आपको ध्यान होगा कि इस पर मेरा एक शॉर्ट भी है जो 100.32 या कुछ है, मैंने बताया था कि मैंने अपने खेत में जो उड़द का जो भूसा था, जो बचा हुआ था, वो किस प्रकार मैंने सड़ाया था कि छोटा सा मेरा खेत था और उड़द का भूसा बहुत था उसमें, और मैंने इसी प्रकार यूरिया डालकर उसको सड़ाया था और अपने खेत की कार्बन बढ़ाई थी। अगर 2-3 साल तक यह प्रक्रिया आप कर लेते हैं तो आपके खेत की कार्बन अच्छी होगी, और जब कार्बन अच्छी होगी तो उसका पीएच बैलेंस भी आएगा, ज़्यादा होगा तो कम हो जाएगा और कम होगा तो थोड़ा बढ़ जाएगा, यानी कि संतुलित हो जाएगा। आपके खेत की इलेक्ट्रिकल कंडक्टिविटी यानी विद्युत चालकता, ये वो चीज़ है जिससे कि पौधे आसपास पड़े हुए न्यूट्रिएंट को ग्रहण करते हैं, वो एक से कम आ जाएगी और जो भी तत्व आप डालते हैं वो पूरे के पूरे पौधों को मिलने लगेंगे। तो किसान साथियों, ये जो हमने बाग लगाया है इसमें अब हम पानी देंगे और इसके बाद हम इसमें पहले दो पानी लगाएंगे। इसकी नाली हम अलग से बना रहे हैं ताकि मूंग पर हमारा इसका कोई भी असर ना हो। और जब पानी लगाएंगे तो उसके बाद हम इसमें ड्रिंचिंग भी करेंगे और स्प्रे भी करेंगे। ड्रिंचिंग करेंगे माइक्रो न्यूट्रिएंट की, स्प्रे करेंगे, एक हमारे पास है नीमोक्योर और एक है सिलपोट। अगर इन दोनों को मिलाकर आप स्प्रे करते हैं तो हमारा ये अनुभव है कि कोई भी कीट नहीं आता और ये दोनों जैविक हैं। किसान साथियों, ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में अवश्य बताएं। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे।